हेलो गाइस, वेलकम बैक टो एजूकेशन आईक्यू, आई होप आप सब अच्छे होंगे, तो आज का जो हमारा दाहिंदू एडिटोरियल आर्टिकल है, वो है सबसे पहले मैं आपको हेडिंग का मतलब बताता हूँ, कि जो शांगाई कॉपरेशन और्गनाईजिशन है, जिसमें बड़ी-बड़ी कंट्रीज शामिल हैं, जैसे चाइना हो गया, उसके बाद रश्या हो गया, और उसके बाद जो हमारी मेन कंट्रीज में शामिल है, वो है पाकिस्तान, ठीक है, और भी इसमें कंट्रीज हैं, जैसे तजाकिस्तान हो गया, उजबेकिस्तान हो गया, लेकिन तीन जो एश्या की सबसे मतलब बड़ी कंट्रीज जो हैं, वो हैं चाइना, इंडिया, रश्या, रश्या को भी आप लोग मतलब वो, ईरोप में भी आता ह रहा है थोड़ा सा उसका हिस्सा और थोड़ा इंडिया में भी आता है तो उसको Eurasia बोल सकते हैं तो ये main countries शामिल है और इसमें आपको पता है China-India का conflict रहता है Pakistan का भी conflict रहता है इंडिया के साथ तो ये जो organization है ना इसके उपर आज हम लोग बात करेंगे heading का मतलब ये है कि SEO एक success story है success story मतलब जिससे कुछ फाइदा हुआ हो कुछ उपलब्दी हासिल की हो जो की that can get better मतलब जो की और भी अच्छी हो सकती है उसको हम लोग और अच्छा कर सकते हैं तो सबसे पहले ये heading का मतलब है अब इसके अंदर में क्या लिखा हुआ है एक-एक line को हम लोग हिंदी में पढ़ेंगे कोई भी difficult word meaning आएगा कोई भी important term आएगी वो मैं आपको साथ-साथ में बताते चलूँगा तो starting से लेके last week video को follow करना ये जो lectures हैं आपके answer writing लिखने के लिए आपके खुद के knowledge के लिए बहुत ज़्यादा helpful होते हैं तो इनको continuously देखो एक बार मेरे से पढ़ने के बाद इनको खुद से जाके पढ़ना इसका जो PDF है वो आपको टेलिग्राम पे मिल जाएगा और टेलिग्राम का link आपको जो है Council of Heads of State of the Shanghai Cooperation Organization मतलब July 4, 2023 को इंडिया ने successfully host की जो Council of Heads of State होते हैं इनकी जो meeting होती है ना Shanghai Cooperation Organization को इंडिया ने उसे head किया इंडिया ने उसको lead किया The world witnessed another SEO moment जो पूरा world है उसने witness की एक Shanghai Cooperation जो organization है उसकी एक moment एक पल leaders of the SEO member state signed the new Delhi declaration जो leaders हैं SEO Shanghai Cooperation Organization के जितने भी members हैं के वो आप मुझे comment box में बताओगे 3-4 तो मैंने ही बता दी जैसे इंडिया, रश्या, चाइना, पाकिस्तान ये जो main-main member है उजबेकिस्तान जो बचे हुए हैं आप मुझे पूरे comment box में बताओगे ठीक है, ये चीज़े आपको पता होनी चाहिए तो leaders हैं जो SEO के उन्होंने new Delhi declaration signed किया and issued the statement on countering radicalization और उन्होंने एक statement को issue किया कि हम लोग जो हैं वो counter करेंगे मतलब मुकावला करेंगे जो radicalization होता है, radicalization का मतलब क्या होता है, कटर जो कटर विचार डाले जाते हैं ना दूसरे लोगों में उसके उपर उसको counter करने की कोशिश करेंगे उसको मतलब कम करने की कोशिश करेंगे and exploring cooperation in the digital transformation और हम लोग explore का मतलब होता है खोजना, डूणना और हम लोग cooperation मतलब सहयोग की बात करेंगे जो हमारा digital transformation हो रहा है digitally जो चीज़ें आ रहे हैं उसमें हम लोग cooperation की बात करेंगे this summit granted Iran full SEO membership यह जो summit हुआ इसने grant किया कि Iran को जो है ना वो full membership मिलेगी SEO की, sign the memorandum of obligations of Belarus to join the SEO as a member state और एक memorandum sign हुआ जो की obligations, obligation मतलब होता है duties, जो duties की बात करता है जो भी इस member state को, जो है वो मतलब जो भी इस SEO को join करेगी उनको जो है वो इसको निबाना पड़ता है उन duties का पालन करना पड़ता है and adopted the SEO economic development strategy for the period until 2020 और इसमें SEO की जो economic development strategy की policy है उसे भी जो है ना वो adopt किया 2030 सक क्या policy होगी these significant outcomes have demonstrated the vitality of the SEO family, यह जो significant outcomes है, outcomes का मतलब होता है result परिनाम, यह हमें demonstrate करते है, मतलब दिखाते है जो vitality है, vitality का मतलब होता है जो importance है SEO शंगा corporation organization family की, जितने भी इसके members है अब आगे क्या लिखा हुआ है, a changing world मतलब world जो है वो बदल रहा है our world, our times and history are changing in ways like never before जो अभी जो चीज़े हो रही है पूरे world में, मतलब ऐसा कभी भी नहीं हुआ जितनी changes अभी आ रही है जल्दी जल्दी में the world is grappling with geopolitical tensions, grappling का मतलब होता है एकदम गिरा होना, पूरे world में जो है काफी geopolitical tensions है and economic slowdown economy जो है, मंदी पड़ी हुई है पूरे world में, energy crisis हो रहे है food की shortage है और climate भी जो है, वो change हो रहा है these challenges require the joint response of all countries, यह जो challenges है ना, इनको हर country का response की जुरूत है, सब countries को जो है, वो सामने आने की जुरूत है ताकि इन challenges को जो है, वो face किया जाए the major risk to world peace and development or power politics, सबसे बड़ा जो risk है वो क्या है, पूरे world की जो peace है, शान्ती है कौन इसको बंग करता है, जो power politics है, की कौन सबसे बड़ा countries है, अपने कौन जो है, अपने आपको global leader मानता है तो यह जो power politics चलती है ना, यह सबसे बड़ा risk है economic cohesion cohesion का मतलब क्या होता है, मतलब जबरदस्की कोई चीज करना, तो जो economic cohesion होता है, ठीक है जो मतलब pressure डाला जाता है economic के उपर, ठीक है, और जो technology decoupling है, मतलब technology जो decoupling का मतलब होता है, अलग-लग होना, तो जो technology की अलग-लग sides हा रही है और जो ideological constant है, मतलब ideology का मतलब होता है, विचारदारा की जो लड़ाई है, contest है, ये सारी चीज़ों की वज़ा से, जो पूरा world peace है ना, वो tension में है this central question revolve around unity or split, peace or conflict, cooperation or confrontation तो पूरा जो question है ना, वो किन चीज़ों के involved है कि ये जो split हो रहा है, मतलब unity रखनी चाहिए, या split होना चाहिए, शान्ती बनानी चाहिए, या जगड़े करने चाहिए, cooperation करना चाहिए, या confrontation करना चाहिए, लडाई करनी चाहिए the international community must answer them जो international community है ना, उनको इन चीज़ों को answer करना चाहिए over the year, the SEO has been committed to becoming a community with shared future for mankind, पिछले कुछ community के लिए काम करेगी, formally supporting each other in upholding their core interest, और जितनी भी इसके members है, वो एक दूसरे को support करेंगे, ताकि एक दूसरे के interest को जो है, वो बचा सकें and synergizing their national development, synergizing मतलो होता है, बढ़ाना और national development भी countries की बढ़ सकेंगी and regional cooperation initiatives, और regional cooperation initiatives पे भी जो है, वो काम करेंगे, ये इनका main motive था, member states have carried forward the spirit of good neighbor less, ठीक है, तो member states जो है, वो मतलब एक अच्छा neighbor बढ़ना चाते हैं, friendship करना चाते हैं and build partnership featuring dialogue instead of confrontation और वो बातचित करना चाते हैं, dialogue करना चाते हैं, ना कि confrontation confrontation मतलब लडाई and cooperation instead of alliance, और सहयोग करना चाते हैं, ना कि वो alliance, मतलब साथी नहीं बनना चाते हैं, वो सिर्फ साथी बनगे, बल्कि सहयोग करना चाते हैं एक दूसरे की मदद करना चाते हैं the SEO has been a guardian of and contributor to regional peace, जो शंगाई cooperation है ये guardian है, guardian मतलब जो आपको support करता है ठीक है, और एक contributor regional peace, जो भी शान्ती बनी हुई है, stability बनी हुई है prosperity बनी हुई है, तो इन सब का ये guardian है, these achievements manifest a common aspirations of all countries, so that there is peace development and win-win cooperation ये जो achievements है ना, शंगाई cooperation organization की, ये manifest करती है manifest का मतलब अन्दाजा लगाना the common aspirations of all countries, जो भी common aspirations है जो desire है, जो countries चाती है उनकी सारी जे, उनको हमें, मतलब उनका हमें idea पता चलता है इसके थू, so that there is peace तांकि peace रहे, development रहे और win-win cooperation रहे, the SEO leading and exemplary role can help strengthen unity and cooperation जो SEO का leading role है और जो example, मतलब ये दूसरों के लिए उदारन बन रही है, ये help कर सकता है unity लाने में, cooperation लाने में क्योंकि इसमें major major countries involved है development opportunities बढ़ाने के लिए and add risk and challenges, और risk और challenges को दूर करने के लिए, क्योंकि अगर main countries जो है, China, Russia Pakistan, India एक साथ आ जाएंगी तो बहु सारी problems जो है, वो solve हो सकती है, going forward in a new era, the SEO member state should strengthen strategic communication आगे जाते हुए, जो शंगाई cooperation के member है, उनको अपने strategy, communication जो बातचीत होती है उसको मजबूत करना चाहिए deep and practical cooperation practical cooperation को जो है, ओर ज्यादा बढ़ाना चाहिए and support each other's development and rejuvenation अब ये rejuvenation क्या होता है, मैं आपको बताता हूँ, इनको क्या होता है, rejuvenation as we build a better homeland together more certainly and positive energy will be brought to the world अगर हम लोग एक दूसरे का better homeland बनाएंगे, अच्छी जगा बनाएंगे अच्छा करेंगे, तो ये निश्चित है, certainly का मतलब होता है, एकदम निश्चित होना और positive energy जो है, वो पूरे world में आएगी इसका impact पूरे world में पड़ेगा वो इश्चुट इन्हेंच solidarity and mutual trust for common security हमें enhance का मतलब होता है बढ़ाना, हमें solidarity, मतलब मजबूती और mutual trust, जो countries के बीच में रहता है, उसको बढ़ाना चाहिए there are some external elements that are orchestrating a new cold war and blow confrontation in our reason कुछ external, कुछ बाहर के भी ड़ाना बढ़ाना जो की cold war और block confrontation confrontation मतलब होता है लणाई इसको बढ़ाने की कोशिश कर रहे है और research rating करने की कोशिश कर रहे है इस reason में जो Asia का reason है फीर सतरकता के साथ vigilance मतलब होता है सतरकता and form rejection और मजबूती के साथ चीज़ों को reject करना चाहिए SEO member states need to upgrade security cooperation जो शंगाई cooperation के members है उनको security cooperation को upgrade करना चाहिए बढ़ाना चाहिए and crackdown in a disease manner disease का मतलब क्या होता है किसी निन्ने पे पोंचना और इसको crackdown करना चाहिए इसको सही से जो है वो इसका हल निकालना चाहिए एक disease manner में on terrorism terrorism के उपर को श्निने लेना चाहिए separatism की जो policies रहती है अलग लग करना लोगों को extremism मतलब जो एकदम लडाई वाला जो महोल होता है उसको जो है उसको address करना चाहिए और जो transnational एक country से दूसरी country के बीच में जो crime होते है जो terrorist होते हैं उनका solution निकालना चाहिए we need to pursue cooperation in digital biological and outer space security हमें pursue का मतलब होता है पीछा करना हमें cooperation बढ़ाना चाहिए biological, digital और outer space security में and facilitate political settlement facilitate का मतलब होता है easy करना political settlement को easy करना चाहिए when it comes to international and regional hotspot issues जब हम लोग international और regional जो main-main issues हैं उनकी बात करें तो उन्हें जो हैं हमें अच्छे से solve करना चाहिए boy should embrace win-win cooperation to chart a path to shared prosperity हमें win-win cooperation मतलब कि दोनों जो countries हैं उनको, जितनी भी जो countries हैं उनको मिलके काम करना चाहिए एक सहयोग करना चाहिए अगर हमें prosperity मतलब खुशाली की तरफ आगे बढ़ना है protectionism, unilateral sections and decoupling undermined people's well-being all over the world जो protectionism है, जो unilateral sanctions है मतलब जो country के उपर जो कुछ रोकें लगाई जाती हैं, sanctions लगाई जाती है ठीक है, और जो decoupling decoupling का मतलब होता है अलग-लग करना, ठीक है, लोगों को बांटा जाता है, यह क्या करता है, undermined करता है undermined का मतलब होता है, weak करना, कमजोर करना जो लोगों की बलाई है well-wing है, पूरे वर्ल्ड में it is imperative for the SEO to generate stronger momentum for collaboration in trade investment technology, climate actions एक सेकंड एक सेकंड यार, climate actions उसके बाद, infrastructure and people to people engagement तो यह जरूरी है imperative का मतलब होता है, जरूरी है SEO cooperation के लिए, जो organization है कि वो एक stronger movement generate करे तांकि collaboration हो सके, मतलब एक दूसरे के साथ मिलके काम कर सके trade के उपर, investment के उपर, technology के उपर climate action के उपर, infrastructure के उपर और जो एक दूसरे का engagement रहता है लोग एक दूसरे के साथ जोड़े होते हैं, उसके उपर to contribute to high quality and resilient economic growth of the reason there need to be collective efforts to scale up local currency settlement between SEO members, expand cooperation on sovereign digital currency and promote the establishment of an SEO development bank, तो अगर हमें high quality or resilient economic growth करनी है, resilient का मतलब होता है, strong economic growth करनी है, इस reason में जो Asia का reason है, there need to be collective efforts, तो हमें एक साथ मिलके काम करना पड़ेगा, collective effort लगाने पड़ेंगे, to scale up local currency settlement between SEO members, ताकि जो local currency है, उसको settle किया जाए, SEO members के साथ, cooperation बढ़ाया जाए, sovereign digital currency के उपर, और promote किया जाए, जो SEO development bank है, उसको need for multilateralism multilateralism का मतलब होता है, जब दो और यहां फिर दो से ज़्यादा country, मिलके काम करती है, उसको बोलते है multilateralism, तो उसकी हमें ज़रूरत है मतलब एक साथ मिलके काम करने की ज़रूरत है बोई शुट advocate multilateralism to shape our common destiny तो हमें जो है न, advocate करना चाहिए मतलब समर्थन करना चाहिए multilateralism का, मतलब मतलब मिलके काम करना चाहिए countries को, ताकि उनकी जो common destiny है, उनका जो लक्षे है उसको पूरा कर सके the SEO needs more engagement with its observer states observer मतलब जो observer states होती है, उनको जो है वो engagement बढ़ाना चाहिए, ठीक SEO को उनके साथ dialogue partners, जो उनके dialogue partners हैं, जिनके साथ वो बातचीत करते है and other regional and international organizations such as UN, UN के साथ भी उनको अपना सहयोग बनाना चाहिए and uphold UN center international system uphold का मतलब होता है कायम रखना जो UN, United Nations Center International System है उसे बनाए रखना चाहिए and the international order based on international law और उनको international law के हिसाब से जो है वो चलना चाहिए together we are united in promoting world peace, driving global development and safeguarding the international order एक साथ हम लोग जो है united है पूरे world में peace लाने के लिए global development के लिए और international order को save करने के लिए the SEO success story is a part of broader global partnership of emerging economies and developing countries, जो शंगाई कोपरेशन की जो success story है, मतलब जो सफलता की कहानी है ना, ये part है पूरे global partnership का जो की emerging economies and developing countries है उनका as changes to the global landscape unfold, emerging economies and developing countries continue their collective rise with greater cohesion and global weight, तो जैसे जैसे जो है ना, global landscape unfold हो रहा है, मतलब जो changes है, वो सामने आ रही है पूरे globe में, पूरे विश्यम में emerging economies and developing countries continue their collective rise जो emerging economies है, मतलब जो Uber के सामने आ रही है, और जो developing countries है, जैसे इंडिया है, वो लगातार जो है, वो rise करनी है, with greater cohesion, cohesion का मतलब होता है, मिल के काम करनी है, and global weight, we are increasingly acting as a progressive force for world fairness and justice, हम लोग जो है ना, एक progressive force जो आगे बढ़ रही है, उसकी तरह काम करने है, पूरे world में fairness मतलब, एकदम सही तरीके से काम करने के लिए, और justice के लिए है, over the next two months, South Africa and India will preside over the BRICS summit, oh and G20 summit, तो next two months में, South Africa और India, जो है, वो preside करेंगे, अध्यक्षता करेंगे, BRICS जो है, उन countries के और G20 summits की, respectively, this will be significant movement to shape a multipolar world order, यह important movement है, जहाँ पे हम लोग shape कर सकते हैं, एक दिशा दे सकते हैं, multipolar world order को, multipolar मतलब जो divide हो रखा है, promote inclusive global development, उसमें हम लोग inclusive, inclusive मतलब होता है जिसमें सारी चीज़े involved हो, तो उसमें हम लोग global development को भी promote कर सकते हैं and improve international governance architecture, और जो international governance architecture है, उसको भी improve कर सकते हैं, अब हम लोग बात करेंगे, चाइना की commitment है, मतलब उसने जो लक्षय रखा हुआ है, उसके बारे में बात करेंगे China is committed to working with India, South Africa and other partners from the South to put into action the global security initiative China जो है, वो committed है, मतलब उसने सोच रखा है, कि वो working करेगी मतलब इंडिया के साथ, South Africa के साथ, और जो बाकी partners है South के to put into action the global security initiative, तांकि वो उस चीज को action में ला सके, जो global security initiative है, global development initiative है, और global civilization initiative है, to contribute to world peace, security and prosperity, तांकि वो contribute कर सके, world peace के लिए शान्ती के लिए, security के लिए और prosperity के लिए, तो China इन चीजों के लिए जो है ना, वो committed है, मतलब उसने एकदम सही तरीके से काम कर रही है, we need to pursue common comprehensive, cooperative and sustainable security, pursue का मतलब होता है पीछा करना, हमें जो common, जो sub-countries का जिसमें बला हो, और जो comprehensive, मतलब जो detail, cooperative सहयोग और sustainable security है उसके उपर, उसका हमें पीछा करने की जुरुत है respect each country's independent choice of the path through development and social system, और हमें respect करने की जुरुत है, जो भी countries का उनकी independent choice है, उनका social system का जो, मतलब, जो development का जो path है, उसे हमें उनकी अजादी देनी चाहिए, and avoid by the purpose and principles of the UN charter, और हमें पालन करना चाहिए, जो purpose है, और जो principles है, जो rules है UN charter के, the reasonable security interest of all countries deserve consideration, तो जो reasonable security interest है, जितनी भी जो countries है, उसको हमें consideration, मतलब, उसको हमें देखने की जुरुत है, dialogue and diplomacy offer the best hope to address international disputes by peaceful means, जो dialogue है, और जो diplomacy है ना, वो एक बहुत अच्छी hope है, ताकि जो international disputes है, जो जगडे है, उनको solve किया जाए, एकदम शानती के साथ, and security challenges in conventional and non-conventional domains should be dealt with in a holistic manner, और जो security challenges है, चाहिए वो conventional हो non-conventional domains में हो, conventional मतलब जहां काफी लंबे समय से, पुरानी जो काफी लंबे समय से, conventional मोलते हैं जो बहुत पुराने हो, तो और जो non-conventional domains है domains मतलब जो areas है, उनमें जो challenges चल रहे हैं, उसे हमें deal करना चाहिए, एक holistic manner में, मतलब मतलब एक साथ उनको deal करना चाहिए holistic होता है, मतलब जिसमें सारी चीजे include हो We need to for a united equal balance and inclusive economic development partnership, हमें जुरूर है कि हम लोग for, for का मतलब होता है banana, एक united equal balance or inclusive global development partnership को बनाएं, promote humanity commons values of peace, हम promote करें shanty को, development को, equity को, justice को, democracy को freedom को and get global governance to evolve in a fairer and more reasonable direction, और जो global governance है, जो पूरे world की, उसे हम change करें, evolve करें, एक fair, मतलब सही तरीके से और reasonable direction में, our voice should be loud and clear against hegemony, hegemony मतलब होता है, जब एक country का कोई, एक country, दूसरे country के किसी group पे rule करती है, उसको बोलते है hegemony, तो हमें जो है, अपनी आवाज को जो है, एकदम loud रखना चाहिए, clear रखना चाहिए, hegemony के उपर, ठीक है, unilateralism के उपर, मतलब जो country सिर्फ अपने साथ जो है, अपने लिए काम करती है, cold war mentality जो है, और जो block confrontation है, जो जगडे हैं, उनके उपर हमें रोकें लगाई जाती है, जो illegal है और जो long arm jurisdiction है jurisdiction मतलब क्या होता है jurisdiction का मतलब होता है, जो मतलब, जब कोई निन्ने की बात करते हैं, जब जो लंबे समय से jurisdiction चल रहा है, कोई भी case चल रहा है, उसे जो है, हमें सीधे सीधे जो है, वो reject करना चाहिए इस तरीके से, इन चीज़ों को करके हम लोग lead कर सकते हैं, example की तरह पेश हो सकते हैं, ताकि development जो rights हैं और जो legitimate, जो कानूनी interest है, फाइदे हैं, पूरे developing world के, उनके लिए हम लोग ये सारी चीज़ें करके, example की तरह पेश हो सकते हैं, तो ये था आज का the Hindu editorial article, I hope आपको समझ में आया होगा, तो अगर कुछ चीज़ें समझ में नहीं भी आती हैं, तो जब आप इसको एक बार खुट से read करोगे, आपको 100% समझ में आ जाएंगी, फटा फट fast forward में मेरे से देखो, उसके जाके इसको खुट से परो, आपको knowledge काफी जादा improve होगा, इसलिए तो मैं ये sessions जो हैं वह आपके लिए लेके आया हूँ तो regularly in sessions को देखो, चैनल को like करो, subscribe, comment पका करो तीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा share करो और जो निया बच्चा जुड़ा है, subscribe कर देना, bell icon को दबा देना, ताकि जब भी मेरा next video आएगा, आपको notification मिल जाएगा, और आप क्या करना, telegram को भी join कर लेना वहाँ पे आपको PDF मिल जाएगा, और PDF में मैंने important words, important terms को highlight किया होगा, specially आपके लिए तो आपके लिए असान हो जाएगा, और आपको जो है, वह फाइदा होगा, तो पिछले भी मेरे lectures हैं, पुरा playlist बनाया हुआ एक महीने के, दो महीने के, कोई भी lecture आप लोग देख सकते हैं, आपके knowledge के लिए और अपना जो है, जादा से जादा फाइदा जो है, वह ले सकते हैं, तो आज के लिए इतना ही, तो कल फिर से मिलेंगे हम लोग, मेरा नाम अभी लाश है, तो continuously मुझे जो है, अप लोग फालो करना, जाएं